नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका आपके अपनी यूटूब चैनल एक्सेलेंट गुरूपर मैं हूँ आपका दोस्त राकेश सिहाग आजम बात करने वाले हैं 25 जुल्या के करेंट अफेर के बारे में आज का ये जो वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है दोस्तों तो शेर जुरूर करेंगे इसके साथ साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर दबाएंगे अगर आप वीडियो की पर पहली बार है तो ठीक है चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं बहुत अच्छे तरीके से आपको बने रहना है चलिए श किसानों के लिए उरुवरक वित्रन कार्य करम शुरू किस ने किया था उत्रपरदेश के मुख्य मंत्री ने किया था इसका सो ओप्शन नमबर आपका है वो बिलकुल करेक्ट होगा यह कल पूचा था कल के वीडियो में पूचा था उमीद कर सकते हूं यह क्यूसन आपको स क्लिए बोलता हूं तो उर्वर्क वित्रन कार्येकरम शुरूर किस नहीं किया था उत्तर प्रदेश सरकार नहीं किया था धान रखना आपको अच्छे से जलिए भई बात करते हैं अगले क्यूशन के बार में डिसकस करते हैं क्यूशन से पर मैं आपको बतादूं पुछ 24 जुले के मैंने क्रयंट अफिर को आत्स क्यूशन के लिया है एक ने जिससे कि आपको कल की जान करें ताजी हो जाए और आप अच्छे से और भी इनको अच्छे से याद कर सको तो देखिए मैंने आपको कल पहले जो पहला किसन पुछा था वो पुछा था कि हाल ही में रेल मंत्री ने पुरुवत्र राज्यों की सभी राजधानियों को कब तक रेल नेटवर्क से जोड़ने की गोशना की है तक रेल नेटवर्क से जोड़ने की गोशना की है 2023 तक किसने रेल मंत्री पी उस गोईल में ठीक है ये बात आपको ध्यान लखने की उसके बाद मैंने दूसरा क्यों से पूछा था कि हाल ही में किस राजे सरकार ने आसा और अंगन बाड़ी कारिय करताओं की मासिक प्रिवार पैंसन की गोशना की है इसका एंसर था आपका ओडिसा ओडिसा जो राजे सरकार है उसने आसा और जो अंगन बाड़ी कारिय करता है उनकी मासिक प्रिवार पैंसन की गोशना की थी औरी सा सरकार में अगला क्योशन कुशा था कि हाल ही में लालजी टिंदन का निदन हो गया वो किस राज्य के राज्येपाल थे आपको पता है मध्य परदेश के राज्येपाल थे लेकिन इनकी मर्त्यों के बाद इनकी निदन के बाद मद्धेव परदेश के राजेपाल का अत्रिक्त कारियभाल किसे सौंप गया है उत्तर परदेश के जो राजेपाल है का नामा अनंदी बेन पटेल अनंदी बेन पटेल को क्या किया गया है ये कारियभाल सौंप गया है ठीक है पिल्कुल उमीद कर सकते हैं यह क्यूशन आपको समझ में आया होगा अगले क्यूशन की बात करते हैं अगला क्यूशन था क्यूशन था हाल ही में बेरी जर्मन का निदन हो गया उनका समंद किस से था तो बेरी जर्मन का जो निदन हुआ है उनका समंध किस से था उसका समंध था किर्केट से किस से था किर्केट से था उसके बाद मैंने आपसे क्यूशन पूचा था कि हाल ही में अंत्राष्ट्री किर्केट परिसद यानि ICC ने T20 World Cup को कब तक के लिए स्थगित कर दिया है तो 2022 सब्सक्राइब कर दिया है ICC ने T20 World Cup को ठीक है ये पांच क्यूशन थे इसके बाद हमने छठा क्यूशन की चर्चा की थी कि हाल ही में माल्दिव ने किस देश के साथ माले में अपात काली ने चिकित्सा सेवा सुरू करने के लिए समझोता किया तो माल्दिव है इसने किस के साथ किया था भारत के साथ समझोता किया था माले के अंदर अपात काली ने चिकित्सा सेवा सुरू करने के लिए तो चुद भारत है वो मालदियों को क्या कर रहा है, किस्ता सेवा दे रहा है, आई उर्वेदिक दवाईakis दे रहा है, खादिया पूर्ती दे रहा है, ये इस सम्झोते के तहट बारत मालदियों को दे रहा है, फिके है न? विल्कुल. अगला क्योंस नमने डिस्कुस किया था कि हाल ही में किस बैंक ने COVID-19 रोख थाम के लिए राष्टर व्यापी अभ्यान शुरू करने की गोशना किये तो उस बैंक का नाम था पंजाब नेसनल बैंक यान रखना पंजाब नेसनल बैंक पतलब शस्तो बासट वाक्नें डेश को में डेकल बीचावा इसके बाद मैंने करवाय था कि हाल ही में सूर्ज कदेС्व मर्दा नहीं नामक पुछ तक किस किस ने लिखी थी ये लिखी थी बल्दे उसी हैने लिखी थी ठीक है ये आपका आठा क्यों संता कल उसके बाद आपका दस्वां नुवां जों क्यों संता वो था कि हाल ही में जुआन मारसे का निदिन हो गया वो कौन थे जुआन मारसे कौन थे तो वो एक उपन्यास का थे जिनका क्या हो गया इसके बाद दसमा क्यूस्टण था कि परसिद बोलीवुड अभिनेता 60 सूध ने सरमीकों की मदद केलिए निम्ण में से किस एप को launch किया तो परवासी रोजगार एप परवासी रोजगार एप को launch किस ने किया था स्थोनों सूध ने किया था ठीक है न कल ये ये थे आपके कल के दस्क्रिशन उम्मीद करता हूँ आपको कल भी समझ नहीं थे आज फिर से आपका revise हो गया होगा अगर मेरे दोरा किया गया प्रियास आपको पसंद आ रहा है तो आप वीडियो को like करेंगे share करेंगे और चैनल को subscribe आप जरूर करेंगे इसके साथ साथ मा आपको बता दूँ अगर आप इस class का PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करेंगे टेलिग्राम चैनल का नाम है online दोस्त online दोस्त अब बहुत सारे दोस्तों को पता नहीं है कि ये search कहाँ पर करना है टेलिग्राम की जो एप होगे टेलिग्राम की एप को जोईन कर लेना ठीक है बबू चलिए आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं पहले क्यूशन आज का जो पहला क्यूशन है वो है कि हाल ही में ICC के प्रतिबंद नियम का उलंधन करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं आपको पता है ICC ने इस COVID-19 के चलते बोल को जो बोल होते हैं गेंदोती क्रिकेट की बोल को लार्स से साफ जो किया जाता है उसके उपर परतिबंद लगा दिया गया था आपने देखा हूँ का क्रिकेट के अंदर लाड़ी क्या करते हैं उसके उपर लार्स उसके उपर रगडते हैं और उसको साफ करते हैं बोल को उसको चमख पैदा करने के लिए उसके उपर अभी ICC नहीं क्या कर दिया था अधान आपको चेहां पर बात करते हैं इंटर्नेशनल क्रिकेट काउंचल उसके बाद बात करें हिंदिय में तीक फोर्म है आंतराष्ट्श्टी के परिश実 अंतराश्टी क्रिकेट परिशद हिंदी के अंदर इसकी फुल फोरम है उसके बाद इसकी स्थापना 15.01909 को की गी थी मुखेल इसका दुबई के अंदर है CEO का नाम है मनु सहानी और अदेक्स का नाम है ससांक मनोहर यह सारी बात आपको ध्यान रखने ICC के बारे में और यहां से क्यूशन की जाने के समावना बहुत जादा होती है उमीद कर सकता हूँ यह क्यूशन आपको बहुत अच्छी से समझ में होगा अगले क्यूशन के और बढ़ते है अगला क्यूशन है कि हाल ही में फिफा ने 2022 का विश्वकप किस देश में आयुशित करने की गोशना की है अच्छा फिफा का जो फुटबोल जो विश्वकप होता है उसने 2022 का जो विश्वकप है वो किस देश में आयुशित करने की गोशना की है इसका जो क्रेक टेंशर होगा वो होगा option number C कतर के अंदर कहां पर की है कत कतर के अंदर फिफा ने 2022 का जो विश्वक अप होने वाला है फुटबोल का विश्वक अप वो किस देश में जित करने की गोशना की है यहां रखना कतर के अंदर के यह उप्शन नमर सी आपका बिल्कुल राइट है सबसे पहले बात करते हैं फिफा की फिफा की फुल फोर्म क्या है फिफा की फुल फोर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल इफुटबोल एसोसियेशन यह इस फिफा की फुल फोर्म है अगर बात करते हैं तो पूरे विश्वे में फुटबोल खेल को फिफा रेगुलेट करता है इतने जो भी फुटबाल का खेल होता उसको कौन रेगूलेट करता है फिफा किसे समझत है फुटबल से समझत है फिफाल की स्थापना 21 मई business 4 को की गई थी इसका मुख्याले रिख स्विजर लेंड में है ओर इसके अदेखस का नाम है यानि infantino infantino इसके क्या है अधिक्स है जो आपको ध्यान रखना है इससे फिफा के बारे में उमीद कर सकते हूँ यह क्यूशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा बात करते हैं अगले क्यूशन के अगला क्यूशन है कि हाल ही में भारत और किस देश की सेना के बीच पासेक्स या फिर पासिंग एक्सरसाइज शुरू की गई है पासेक्स या फिर पासिंग एक्सरसाइज भारत और किस देश की सेना के बीच शुरू की गई है आपको बता दूँ इसका क्यूशन शुरूगा अमेरिका भारत और अमेरिका की सेना का बीछ, पासिक्स या पासिंग एक्सरसाइज शुरू की गई है। दीट में स्थित है, एक नमर बाद आपको ये ध्यान रखनी है, अमेरिका को USA भी कहा जाता है और USA की फूल फूरूम होती है, United States of America, United States of America, जानते हैं, इसकी राजधानी का नाम है वासी गटन, जेसी और इसकी मुद्रा है अमेरिकी डोलर और इसके राश्चिकति का नाम है Donald Trump चाहिए आपको ध्यान रखना था अमेरिका के बारे में यह आपको ध्यान रखना था कि आउन्डमान निकोबार आइलेंड में भारत और अमेरिका की सेना के बीच पासिक्स या फिर पासिंग अक्सेसाइज शुरू हुई है, यह कहना आगे बढ़ते हैं, अगला क्यूशन है कि हाल ही में परधानमंतरी निरंदर मोदी Twitter पर हुए 6 million followers के साथ कौन से स्थान पर पहुंच गए हैं तो आपको बता दूँ हाल ही में परधानमंतरी निरंदर मोदी के Twitter के उपर एक social media handle है Twitter, Facebook, Instagram के जैसे ही Twitter के उपर 6 million followers हो चुके हैं उसके साथ 6 million followers होते ही वो Twitter के मामले में किस स्थान पर पहुंच चुके हैं तो उनका स्थान हो गया है तीसरा यानि कहने का मतलब सबसे ज़्यादा follower की लिस्ट में तीसरे नमबर पर पहुंच गए हैं कौन? निरेंदर मोदी अच्छा पहले और दूसरे नमबर पर को इनके बार में चर्चा करते हैं तो पहले स्थान पर हैं ब्राक ओमाबा तो अमेरिका के पुर्व राष्टरपती है उसके बाद दूसरे स्थान पर हैं डोनाल्ड टरम्प तो अभी हाल ही में अमेरिका के राश्पती है और तीसरी स्थान पर भारत के निरेंदर मोदी दो अमेरिका के और एक के निरेंदर मोदी भारत के ठीक है न तो ये क्यूसन आपको ध्यान रखना था अगले क्यूसन की बात करते हैं अगला क्यूसन आपके सामनी ये रहा कि उसने की हाल ही में भारत के पहले सारवजनिक इलेक्ट्रिक वाहन यानी EV चार्जिंग प्लाजा का उद्गाटन कहां पर किया गया है जान को क्या पच्छे से भारत के पहले सारवजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्गाटन कहां पर किया गया है तुम आपको बतादू नई दिल्ली केंदर किया गया है कहाँ पर किया गया है नई दिल्ली केंदर किया गया है ओप्स नमबर आपका बी बिल्कुल क्या हो जाएगा राइट एंसुर हो जाएगा भारत के पहले सारवजनिक इलेक्ट्रिक वहन चार्जिंग पलाजा का उदग केसी हैं ने दिल्ली में भारत के पहले सारवजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चारजिंग पलाजा का क्या किया उद्गाटन किया तो भारत का पहला सारवजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चारजिंग पलाजा कहां पर किया गया है इसका उद्गाटन नहीं दिल्ली केंद्र एक नंबर क् efficiency यानि उर्जा के दक्सता बढ़ाने के लिए और electric mobility को बढ़ावा देने के लिए इसका उद्गाटन किया गया है कहां पर किया गया नई दिली के अंदर किया गया तो नई दिली की बात करते हैं नई दिली के मुख्य मंत्री का नाम है अरविंद केजरिवाल उप राजेपाल ने होते हैं वहां पर उप राजेपाल होते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं कि हाल ही में रमेश बाबू किस बैंक के नए MD और CEO बने हैं तुम आपको बता दू रमेश बाबू जो है वो करूर वेशे बैंक के करूर वेसे बैंक के नए M.D. और C.E.O. बने हैं रमेश बाबू करूर वेसे बैंक के इस क्यूशन के बार में चर्चा करते हैं देखिए क्या है पी आर से साद्री का स्थान लेंगे पी आर से साद्री का स्थान कौन लेंगे रमेश बाबू लेंगे PR से साधरी की जगह लेंगे रमेश बाबू रमेश बाबू इससे पहले State Bank of India में उपपरबंद निदेशक की रूप में से वारत थे किसकी रूप में से वारत थे उपपरबंद निदेशक की रूप में से वारत थे कहाँ पर State Bank of India के अंदर SBI के अंदर SBI में उप परवंदग की रूप में क्या थे ये कारियरत थे लेकिन अब उन्होंने PR से साध्री की जगह लिए है M.D. और CEO की रूप में क्रूर वेसे बैंक की करते हैं तो करूर वेशे बैंकर की स्थाफ़ना गुनिस 16 में की गए थी इसका मुझ खेले करूर तमिल नाडू के अंदर है और इसके MD और CEO कौन बने है रमेश बाबू बने है अगले क्यूसन के और बढ़ते हैं अगला क्यूसन ये रहा कि हाल ही में किस देश में उपभोगता सरंक्षन अदिनियम 2019 लागू हुआ है उपभोगता सरंक्षन अदिनियम 2019 लागू किस देश में हुआ है ये क्यूसन आपसे पूचा है तो ध्यान रखोगे उपभोगता सरंक्षन अदिनियम 2019 जो लागू हुआ है वो भारत के अंदर हुआ है कहां पर हुआ है भारत के अंदर हुआ है ओप से नंबर आपका जो ए है वो बिल्कुल क्या होगा right answer होगा ओप्स नमबर ए आपता बिल्कुल राइट है उप भोगता सरंक्षन अदिनियम 2019 कहां पर लागू हुआ है भारत के अंदर लागू हुआ है जहां लोगोगे आप अच्छे से चलिए बात करते हैं इस क्यूशन के बारे में देखिए तो यह क्यूशन आपको समझ में आया अगले क्यूशन के और बढ़ते हैं अगला क्यूशन आपके सामनी यह रहा अगला क्यूशन है कि हाल है में किस राज्य में केंद्रिये खादे प्रसंस्क्रण उद्योग मंत्री हर सिमरत कोर बादल ने जोरम मेगा फुट पारक का उद्गाटन किया और किस ने किया है इंद्र किया है कहाँ पर किया है मिजोरम के अंद्र किया है और आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है इस क्यूशन के बारे में डिसकस कर लेते हैं देखिए जोरम मेगा फुट पारक 5000 लोगों को परतिक्स एवं एपरतिक्स रूप से क्या देगा रोजगार दे क्या नाम है जोरम ठंगा राजेपाल का नाम क्या है पी एस स्रीधरन पिलाई पी एस स्रीधरन पिलाई राजेपाल हैं किसके मिजोरम के मुखे नाइदिस का नाम है अजे लांबा अजे लांबा मिजोरम के क्या है मुखे नाइदिस हैं उमीद कर साथ हो यह क्यूशन आप के भारत के अंदर अदिक्स और परबंद निदेशक कोई निउक्त किये गये हैं तुम आपको बता दो इसका correct रेंट्सर होगा कुलमीत बावा को SAP के नए अदिक्स और परबंद निदेशक की रूप में निउक्त किया गया है कुलमीत बावा को ओपस नंबर ए आपका बिल्कुल correct है चलिए इस question के बारे में discuss कर लेते हैं बात करते हैं SAP के बारे में SAP की full form है system applications and products in data processing systems applications and products in data processing और मापको बता दो SAP जो है वो एक software company है तो प्वेर बनाने वाली company है SAP company और इसकी स्थापना एक अपरेल 1922 को की गई थी इसका मुख्याले कहां पर है वुर्टेम बरग में कहां पर है वुर्टेम बरग जरमनी के इंदर इसका क्या है मुख्याले है ये बात पर आप अच्छे सी दार लखोगे कुलमीत भाबा निउप की गई तली वे अगले कुसन के बढ़ते हैं कुसरा की निमन में से इस राज्य सरकार ने पंचायती चुनाओ में महिलाओं को पचास परतिसत आरक्षन परदान करने वाले विध्यक को पेस करने वाली है उस राजे सरकार का नाम बताना है जो पंचायती चुनाओं में महिलाओं को पचास परतिसत आरक्षन परदान करने वाले विध्यक को पारित करने वाली है तो उस राजे सरकार का नाम हर्याना हर्याना जो राजे सरकार है वो पंचायती चुनाओं जो होते हैं उनमें महिलाओं को 50% आरक्षन परदान करने के लिए एक विदेख पारित करने वाली है विदेख पेश करने वाली है हर्याना के उप मुख्य मंत्री दुश्यंत चोटाला ने हाल ही में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 50% आरक्षन देने के लिए अगले विदान सभास्तर में एक विदेख लाने की गोशना की है और दुश्यंत चोटाला है वो उप मुख्य मंत्री तो हैं ही है हैं ही इस हर्याना के लेकिन इसके साथ उद्योग, ग्रामिन विकास और पंचायती राजमामलों के मंत्री भी है उद्योग, ग्रामिन विकास और पंचायती राजमामलों के मंत्री भी कौन है हर्याना के अंदर दुश्यन्त चोटाला है जो हर्याना के उपमुख्य मंत्री भी है उमीद कर साथ तो यह कुशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा तलिए अब बात करते हैं आज के कोमेंट करके बताना है और अच्छे से आप कोमेंट करके बताना है और अच्छे से आप कोमेंट करोगे विडियो के सा लगा इसके बारे में आप बताओगे अगर आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक करेंगे शेर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करेंगे आज किस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए जहिंद जे भार्त थैंक्यू बाइ बाइ है वे नहीं दे थैंक्यू